हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने running का एवरेज पेस टाइम पर किलोमीटर का कैसे निकालें। क्योंकि अगर आप कोई भी वर्कआउट करते हैं या आप किसी भी से पूछते हैं वर्कआउट के बारे में, तो आपका जो वीकली वर्कआउट होता है उसमें एक दिन ऐसा ज़रूर शेड्यूल किया होता है जिस दिन आपको कहा जाता है कि आपने आज लंबा दौड़ना है या चार पाँच किलोमीटर दौड़ना है और आपका जो एवरेज पेस टाइम है पर किलोमीटर का वो इतना रहना चाहिए। तो बहुत से पर्सन ऐसे हैं जिनको नहीं मालूम कि उनका एवरेज पेस टाइम पर किलोमीटर का कितना है या वो कैसे निकाला जाता है, उसके बारे में इस वीडियो में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ एवरेज पेस टाइम कैसे निकाला जाता है। मान लीजिए आज आपने चार किलोमीटर दौड़ना है, तो आपने जब भी running स्टार्ट करनी है आपने अपनी स्टॉप वॉच या अपने मोबाइल में टाइम लगा लगा लेना है। तो जब भी आप running स्टार्ट करेंगे स्टॉप वॉच भी आप स्टार्ट कर देंगे। जब मान लीजिए आज आपने चार किलोमीटर running करनी है, चार किलोमीटर पूरे होते जब आप अपनी स्टॉप वॉच का टाइम स्टॉप करोगे तो जितना उसका टाइम ऊपर आया, एग्जाम्पल के तौर पे मान लो पंद्रह मिनट पैंतालीस सेकंड में आपने चार किलोमीटर पूरे किए हैं, तो आपका जो पंद्रह पॉइंट पैंतालीस का टाइम है जो उसको आपने जितने किलोमीटर दौड़े हैं, जैसे चार किलोमीटर आपने दौड़े हैं, आपने उसके साथ डिवाइड कर देना है। ठीक है, यानी कि आपका जो टोटल टाइम है जैसे पंद्रह पैंतालीस आया है और जितने भी आपने किलोमीटर दौड़े हैं, तीन किलोमीटर दौड़े हैं, चार किलोमीटर दौड़े हैं, उसको टाइम के साथ डिवाइड कर देना है आपने। तो जो भी टाइम निकल के सामने आएगा वो आपका पर किलोमीटर का एवरेज पेस टाइम होगा। ठीक है, यानी कि आपकी जो पर किलोमीटर की एवरेज है वो कितनी आ रही है वो निकल के आपके सामने आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो एवरेज पेस टाइम होता है, ये बिल्कुल आसान है। इसी तरह आप निकाल सकते हैं अपना टोटल टाइम भागने का और कितने किलोमीटर दौड़े हैं आपने उसको टाइम के साथ डिवाइड करना है। पेस के ऊपर running करना वीक में एक बार बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, इससे आपकी जो पेस है वो भी अच्छी बनी रहती है और आपको खुद को पता रहता है कि आज मैंने जो running लगाई है उसका एवरेज पेस टाइम है जो पर किलोमीटर का वो कितना है। ठीक है दोस्तों, आज की जो वीडियो थी वो सिर्फ जो पेस का टाइम होता है पर किलोमीटर का उसके ऊपर थी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप High Jump के बारे में जानना चाहते हैं या running के बारे में कोई भी आपका सवाल है या High Jump को लेकर, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपका रिप्लाई मैं ज़रूर करूंगा दोस्तों। तो बहुत ही जल्दी नई वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए दोस्तों good bye, have a nice time.